ट्रिग्नोमेट्रिक को आप लोग हिंदी में क्या बोलते थे तिरकोंड मिती ना तिरकोंड मिती क्या होता था तिरकोंड मिती बताईए थोड़ा बहुत मतलब एक समकोंड तिर भूज रहता था उसमें हम लोग तीन को कोंड के बारे में जानते थे अच्छा अप लोग साइन थीटा कोस थीटा यह सब पढ़े होंगे एए बात ने किजे, sin theta, cos theta ये सब के बारे हम पढ़ते होंगे, ये सब क्या होता था, 10th class में जो पढ़े थे, sin theta, sin theta क्या होता था, P by H, P by H क्या है, P by H, P है, lump और H है क्या था, lump ना, तो right angle triangle में, ये एक angle क्या रहता है, 90 degree रहता है, ठीक है, तो अगर मान लेते हैं इसका naming कर दे रहे है नाम दे रहे है A, B, C ठेक और ये angle अगर theta है ये angle theta है तो इसको हम लोग base लेते थे जिधर theta लेता थे उधर base लेते थे इसके just इधर क्या लेते थे perpendicular अज इसको hypothenus और आप लोग एक relation पढ़े होंगे H square is equal to P square plus D square ये था इसको बोलते थे पाइथो को रस्तियोरम ये ना और ये सब जितना था sine theta, cos theta ये सब क्या था sides का ratio ही था P by H मतलब P और H का ratio को sine theta बोलते थे इसी type से cos theta इसको क्या होता था cos theta is equal to B by H उसके बाद 10 theta P by B और 10 के बाद code theta ठीक है 4 theta इसका उल्टा होता था 10 का उल्टा, B by P ठीक, इसके बाद क्या था सेक और cosec सेक theta क्या होता था H by B cos का उल्टा होता था h by B हो जाएगा और cosec का H by P ये sine का उल्टा होता था H by P ठीक, ये सब तो basic जानकारी है ठीक अभी हम लोग जो पढ़ने वाले है वो है degree जीशे कि आप लोग जानते होंगे एक complete circle में केतना degree होता है 360 360 ठीक है 180 degree होता है इसमें होता है हम लोग का 180 degree को हम लोग pi से दिखाते, pi radian ठीक है तो अगर एक degree का बात करें कितना degree का एक degree का एक degree में क्या हो जाएगा pi बटा 180 radian ठीक तो आप लोग को इस चेप्टर में ना सबसे पहले degree को radian में radian को degree में मतलब change करने वाला question आप लोग पूछेगा जिसी कि अगर मान लेता है तो तो 540 degree को कैसे करेंगे radian में हम लोग क्या करेंगे degree को radian में करने लिए कितना सबस्टिपलाई करना है pi बटा 180 से गूणा करदना है संचना रहा बतलब इसको अगर radian में लाना चाहे तो 540 गुने πाई बटा 180 और ये रेडियन में हो जाएगा ठेक तो ये क्या हो जाएगा 0 0 कटा 80 या 54 तो 3 पाई रेडियन कितना हो जाएगा 3 पाई रेडियन समझ में आ रहा है अब अगर कभी-कभी रेडियन में देज़ेगा तो कैसे करेंगे 3 भाग कर देंगे 3पा इंटू इसका जैश्ट उस्त इल्टक्या भाइगा 510 toossi को अल्टक्रा पाय होगा तो इस सब बात में दिक्कत नहीं है, हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक, आप लोग जानते होंगे, देखिए इसको क्या बोलते हैं, इसको एक सच बोलते हैं, हम लोग हिंदी में बोलते होंगे, तो इंगलीज में इसको बस एक्स एक्सिस बोलें, क्या बलेंगे, एक्स एक् लेटे हां पहुत करे यहां पहलं काegenर जी रोडिगरी बन रहे हैं यहां पाई बटा टू होगा, यहां पे बनेगा हम लोगा कितना, पाई बाई टू, मतलब यह एंगल क्या होगा, पाई बाई टू, इसमें अब हम लोग 90 डिग्री ना लिखे कितना लिखेंगे, पाई बाई टू, ठीक है, 90 डिग्री उटके लिखेंगे, पाई बाई टू, अब य 180 degree को अगर रेडियन में करेंगे तो क्या हो जाएगा 180 गुने πाई बटा 180 तो 180 कटेगा तो कितना हो जाएगा पाई मतलब इसको बोलेंगे हम लोग कितना पाई ठीक है अब यहां से अगर यहां तक आते हैं यहां से लेके यहां तक तो यहां पर 180 में और यह दो बार में हो गया कितना है यहां पर 3 पाई बाए अब देखिये यहां पर और जोड़ेंगे ना तो पाई और पाई कितना अफिर एगह तक जाएंगे तो यहां पर यहां पर अगा 4 पाई यहां पर नहीं है इसमें दिकत नहीं है आप देखिए आप लोग आप लोग जो है ना पहले कुछ कुछ पढ़े थे फर्मूला नाइन्थ क्लास में उसको एक बार रिकॉल करा दे रहे हैं साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता था कोस थीटा ठीक इसी टाइप से कोस नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता था साइन थीटा ठीक है इसके बाद टेन नाइन्टी माइनस थीटा इस उकल टू कोड थीटा ठीक और क्या पढ़े थे साइन का उल्टा होता है कोसेक ना कोसेक, 90-θ, यह होता था, सेक, धिता, और सेक, 90-θ, यह क्या होता था? कोसेक, धिता, यही ना? तो यह मेरे लिखने का यही मक्सद है, कि इसमें हम लोगों पता क्या चल रहा है, साइन हमेशा चेंज होगा, कोस में, छिक है? एंगल में कभी बढ़लेगा तो किसमें साइन कोस बढ़लेगा साइन में और deception बढ़लेगा कोट में और कोसेक बढ़ले गा cornkem सेख बढ़लेगा अब देख़ी आप हम लोग इधर नरका तो इसको पीर्थम चांब खतूलियर अंडिomination इसको इंगलिस में लोग बोलेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट क्या बोलेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट ठीक इसको बोलेंगे सेकेंड क्वाड्रेंट ठीक चतुर्थांस जो आप लोग इंदिम बोलते हैं उसी को क्वाड्रेट बोलते हैं ठीक इसको बोलेंगे सेकेंड क्व इसको बोलेंगे थर्ड क्वाड्रेंट और इसको बोलेंगे फोर्थ क्वाड्रेंट यहां तक दिकत नहीं है आप देखिए अगर हम लोग करते थे ढुश्ण नाइन T माइननस धीटा करते हैं अब लोग 90 डिङर में माइनस करें मतलब कोभर वर स्टमारा ठीक है है तो आप लोग को याद करक कर रहना की पड़िला चतूद्धर है ऌता उस पौर्जब में शारा जीतना भी स्प Krista सब्सक्राइब तो इसमें क्या होता है? All positive, ठीक है? और इसमें होता है Sine और Cosec, क्या क्या होता है? Sine और? Sine. Sine. अब देखिए, एक बात और बता देते हैं, ठीक है? यह तो क्या Sine, Cosec में चेंज होता है. लेकिन अगर हम लोग बात करें, One by Sin theta. तो ये क्या होता था पूसथी तो न होगा वन बैश्यान तिता हैां लेकर एसको किलिए रखना है वन बैश्यान धिता यह थैक तो हम शोंगा स्थील सरुम रणी में होगा था शोंगार पूंप टो या था चैहिसा तो इसमें आप देहान दीजिए हैं आप लो तभी जो कर रहा है कि इसमें क्या होता था और पोजिटिव अब इसमें साइन और रोगा साइन वरनबाइ सांड क्लोच एफ साइन अंसाइ न में को सेख्स की काडे bar समझना रहा है और तीसरा कोडिन में पोजिटीव रहेगा टेन और कोट क्या कर रहेगा टेन और कोट और इसमें रहेगा कोस और कोस का उल्ट क्या होता है वन बाई कोस सेक होता है ठीक है सेक यह बात को थोड़ा से दिमाग में रखना है पहला में क्या रहेगा सारा पोजिट ठीक और दूसरा में क्या रहेगा, साइन और कौशेक, तीसरा में टेन और कोट, और चोथा में कोश और सेक, ठीक, अब देखे और एक बात जानना है, कि कभी भी 90 डिग्री से हम लोग प्लस चाह फिर माइस करेंगे न, तो हम लोग उसमें चेंज करेंगे, क्या करेंगे, मतल सबसे पहले चेंज करने वापन प्लस या मैंनेज को तो देखें यहां प्लस तीसरा कॉडिन में साइन प्लस में रता है कि माइनस में इसमें हम बता है कि टेनर कोट को ही प्लस में लेना है तो इसमें क्या जाएगा माइनस आएगा सबसे पहले ठीक है क्या एगा माइनस अब देखें यह वह एक सेक्सिस है ना वो चेंज नहीं करता है क्या न तीटा को इसको लिंख देना है ठेक? सब्सक्राइब जोड रहा है थीटा बचा हुआ है थीटा फोड़ा मोड़ा बुझा रहा होगा योला ठेक? दू तिन को बनाए गा तब भुझाए अभी देखे अगर माल लेते हैं कोस अब पाई के जगर में 2 पाई कर दे रहे हैं ठीक है 2 पाई प्लस थिटा अगर करते हैं ठीक क्या करते हैं कोस 2 पाई प्लस थिटा ठीक अब देखे 2 पाई कहां पे आ रहा है यहाँ पाई फिर टू पाई यहाँ आ रहा था है आ रहा था ना टू पाई यहाँ पे है और इससे प्लस कर रहा है मतलब फिर वापस पहला क्वाडन में आ रहा है ठीक और देखिए यह पहला क्वाडन में क्या होता है सारा पोजिटिव मतलब इसके आगे माइनस साइन नहीं बचाएं अब देखिए यह एकसिस चेंज करता एंकस और चेश हने explains अब defeated नहीं he वजह आरहा है अभी एभीवी फिर समझा आ है आप लोग क्या करते थे सांथ। नैंना साहिन तो यह क्या कम करेंगे नाइंनने क्या क्या करेंगी नैंटी में कुछ बहुतला डार कीज़ेंайтесь न्युकि फोसओ videog Türkiye कंखे नाइंटी में क्या करेंगे रएंट्रा के म सब्सक्राइब क्या क्या होता है संभार तो यक्स किया होगगा चेंज होगा ठोगा तक यह किस में बदलेगा इस में इसे को प्लस कर लिखते अगर और साइन, साइन पाई बाई टू प्लस थीटा करते हैं, ठेक, क्या करते हैं, साइन पाई बाई टू प्लस थीटा, तो इसमें क्या होगा, पाई बाई टू है मतलब, चेंज करेगा, और पाई बाई टू से प्लस कर रहे हैं, मतलब, कौन सा क्वाटरेंट में जा रहा है, पह ओल स्टुडेंट थेक कोपी याद रह रखना है क्या याद रखना ओल स्टूडेंट टेक कोपी ओल मतलब पहिला क्वड़ेंड इंद ऑला सबाखने Awakल फ़ेला क्वाडरेंड फिर्स्ट इसमें क्या रहे गा सारा कोजीटीव मतलब इसको हीन्दी क्या है universe करफा कर एक प्लस हुद्ट और स्टुडेंट एस से क्या होता है। और साइन, वन बाई साइन än क्या होता है? वन बाई साइन होता है Cosek समझ महा रहा है ती से होता है Ten और वन बाई टेर पर कोट्ट मतलब इसमें Ten और कोट्ट अरे जि किना वर्ड है गए आप थीसरा थार्ट क्वाट ध्रेन में क्या होगा Ten और कोट इसी टैज से कोपी सी से क्या होता है को तो 10 में तो कोट आगया है तो लास्ट पीका पफ्चेगा कोस बचेगा से याद रहेगा है यह वह ट्रिक से एक दम याद रखना है ठीक आर इसको इसे करना है सौल ठीक है पहले आप लगका exercise में इस अब कराएगा तो sin 5 by 2 प्लस तिटा कर रहे हैं अब imagine किजैंगे पाइब एक्सशिस है यह एक्सिस से प्लस में जा रहे हैं तो दूसरा क्वार्रेण दूसरा क्वार्रेंड में sin positive होता है तो यहां प्लस डालेंगे सबसे पहले बात अब इसके बाद क्या करेंगे साइंट चेंज होगा जोगा काई कि Y-axis है तो साइंट चेंज किसमें होता है कोस्ट में डायरेक कोस टीटा लिख देंगे समझ में आER अब बनाते हैं 3 पााय बैट ऊजो सब का बनाते हैं अब बनाते हैं माल लेते हैं 10 स्माने 3 Chouse टू माइनस थीटा क्या कर रहे हैं थी पाइब टू ठीक है थी पाइब टू इसको बोलते हैं 270 डिग्री को चिक है वह कई से बदलना है सुर्वय में सिकाया है ठीक है रेडियम बदलने का सिकाया ना नोट एक बार की करवाएंगा भी देख लीज़े ठीक है तो इसमें थे ट इसको लिखेंगे टेन है तो मतलब भी प्लस एम होगा ठेक और चेंज होगा टेन चेंज होगा किसमें कोट में ठेक और यह क्या जाएगा थिटा समझ में आ रहा है अब देखिए अब अगर कुष्टा है और चार-पाज बना रहे हैं साइन टू पाई ठेक टू प्लस टेंटा किसमें आएगां मुंन फोला में आएगा टू पै प्लस थिटा क्या हो जाएगा ऑफ अपने किस में होगा खेंज होगा चेहन नहीं होगा तो साई नहीं होगा डिरेक्ट साइन थिटा होगा इजी है और दिमाग लगाते हैं अब हम कराते हैं सेख सेख थ्री पाई प्लस थिटा इस इक्वल टी क्या होगा चतुर्ख में थ्री पाई एक चीज और ध्यान देनेवाला बात क्या है कि यहां पे शम संक्या नहीं है तो मतलब अगर डारेक्ट अगर हम लोग यहां पर टू-पाई देख रहा है ठीक है थिरी पाई मतलब उदर ठीपाई में प्लस कर रहा है मतलब तीसरा में जाएगा और माइनस रहता तो दूसरा में आता समझ में रहा है तो 3 पाइप प्लस कर रहे है मतलब थर्ड क्वाडरेंट में क्या क्या पोजिटिव रहता है टेन और कोट तो यह हो जाएगा माइनस में और सेख बदलता है किसमें सेख कोस में बदलता है नहीं वहीं सा तो नहीं बता है यहाँ पर आपको क्या बताया थे सेख बदले किसमें को सेख में यह ना देकिए वन बाई सेख होता है कोस वन बाई सेख कोस होता है ना लेकिन सेख बदलता किसमें तो यह वन बाई बदलता किसमें उसमार थोड़ा सा याद रखना है ठेक तो यह वला तो आप लोग पढ़े हमें साइन बदलता है कोस में कोस बदलेगा साइन में टेन बदलेगा कोट में और कोसेक बदलेगा सेक में सेक बदलेगा कोसेक में और वन बाई साइन कोसेक और वन बाई कोस सेक और वन बाई टेन कोट तो इधर देख और शेक किस में बदलेगा कोशेक में ठेक और यह थीटा को लिख दिए समझ में आ रहा है समझ में तो यही सब है अब हम लों का पहला एक्सरसाइज में ठेक तो एंसे आटी किताब खोलिए कराक दिखाता है ठेक लाइट आया का नहीं है देखिए कोशेण में पुछ रहा ठेक और एक कोंसेप्ट पढ़ना थोड़ा से देखिए कोशेण में पुछ रहा एक्जांपल और फो insights करना है । चालिस डिगरी 20 मिनट अब मिनटवला कोंसेप्ट आम नहीं बता है ठेक अभी बता रहे-ठेक तो एक डिग्री जो होता है ना एक डिग्री एक डिग्री में होता है साथ मिनट क्या होता है और मिनट को एक उपर में डेस्ट से दिखाते हैं ठेक और एक जो मिनट होता है ना इसमें होता है साथ सकेंड समझना रहा है ठेक तो देखे इसको सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इ इसको क्या करेंगे, चालीस डिग्री हो गया, यह तो डिग्री ही है, इसको 40 प्लस, यह 21 मिनट है ना, मिनट को डिग्री में करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक मिनट में क्या होता है, एक डिग्री में 60 मिनट होता है, इसको 60 से डिवाइड कर देंगे, क्या करेंगे, 60 स इसको अगर लिखेंगे यह कटेगा देखिए तो तीन से कट रहा है ना तीनी सत्य एक एक एस और साथ बटा बीस है मतलब इसको 40 पूर्णाम साथ बटा बीस लिख सकते हैं किसी टैप के दिकत है और इसका उपर में क्या जाएगा डिग्री में डिग्री हो जाएगा इसका य अब इसको हम लोग ले आते हैं इसको क्या बलते हैं मिक्स फ्रेक्शन बलते हैं ठीक है इसको फ्रेक्शन में ले आते हैं इंप्रोपर फ्रेक्शन में लेके आते हैं तो यह हो जाएगा गुना करेंगे तो कितना होगा चार दुना आठ चालेज दुना दो गो जीरो और प्लस साथ बटा बेस यह ना होगा तो यह हो जाएगा आठ जीरो साथ बटा बेस यह हो गया कैसी में डिग्री हो गया अब डिग्री को रेडियन में करने के लिए क्या करते थे पाई यह बटा 180 से गुना करते थे यह ना है अरे 20 दिया हो था इसे लिए हम लोग फंज गया है क्वेश्चन में 20 दिया हुआ था अच्छा इसमें भी कोई दिखत नहीं ठीक है तो इसको हम लोग क्या करेंगे 807 बटा 20 गुने पाई बटा 180 तो अगर 20 दिया हुआ था था तो हम लोग असानी से कट पीटके कि तो में आजाता अंसर समझ में रहा है तो एक बार उसको बना के दखते हैं ठीक 40 डिग्री 20 मिनट है कोईशन में माल लेते हैं कोईशन में केतना है फ्रेक्शन में लाएंगे तो क्या हो जाएगा 120 और प्लस 121 हो जाएगा ना 121 बटा 3 डिग्री और अगर इसको रेडियन में करना है तो हम लोग क्या करेंगे 120 बटा 3 गुने 5 बटा 180 और ये क्या हो जाएगा ग्रेडियन ठीक तो देखें इसको स्वल्प कीजिए कितना से कटेगा 3 नहीं कटेगा ना नहीं कटा रहा है आप देखिए दूसरा और एक question बनाद रहे है यह question number 1 था दूसरा question देखिए दूसरा question क्या है कि 6 radian into degree केतना radian को degree में करना है 6 radian को degree में करना है 6 radian मतलब और देखे रेडियन को डिग्रिम करने के लिए क्या करेंगे जैस्ट इसका उल्टा 180 बटा पाई तो मतलब इंडू कर देंगे 180 बटा पाई अगर भाग देना पाई बटा 180 से ठीक तो यह जाएगा 188 बटा पाई तो यही क्या हो गया यह इतना यह जाएगा अब इस डिग्री में कभी बिलाना होता है न तो पाई को का वेलू हम लोग 22 बटा साथ पूट कर देते हैं इसको पूट करेंगे तो क्या हो जाएगा एक जिरो आट जिरो बटा बाईस बुने साथ से जिएग एटके से कटेगा नं कटेगा कटेगा कटेगाएगा один कहटने के लिए क्दॐट रहोंगे दो से बड़ कट रहा है देख़े न धो एक आ आप लोग डिविजिलिटी क्राइटरिया हम लोग 7-8 क्लास में पड़ते हैं मतलब कौन संख्या 11 से भाग जाता है कि ने उसके लिए कंडिशन क्या था जिसे कि अगर 540 है ना इसमें 540 था ना 540 है इसमें ओर डिविएन करके एक एक छोड़ के जोड़ते थे ठीक है एक छो सब्सक्राइब तो इसे हम लोग लोग नहीं लए किया जाता है इसको गुना कर देंके या घागओ क्या तेख the girl को आप दीगरिए children कि इसको क्या के पता है डीगरी मीनिट और सकेंड में लाया गया है टेक आप दीगरी मीनिट और सकेंड में क्या करें ठेक कई से लाएंगे इसको 11 से भाग देए ठेक 11 से भाग देदेट क्या एगा 11 या 33 ठेक केतना बच रहा है जल्दी बोढ़िए चार गार 44 फिर चार बच रहा है गारत या 33 सच कई साथ बटा ग्यार हो गा यतना मतलब इडिगरी पूरा आप में हो फिरmee क ठेक पितीए हो जाएगा 343 डिगरीब इसको मिनेट पे करना देते रहा है आए यह क्या प्लस एतना यह मीनिट में आ गया जैसे हम लोग साथ से गुना कर दिये मीनिट में अब इसको हम लोग गुना करके अभी फिर से आगे बढ़ाते हैं देखिए 343 डिग्री ठीक है प्लस साथ चा कितना होगा 420 बटा गया रहा यह क्या हो गया मीनिट में अब देखिए इसको अब आगे बढ़ाते हैं तो क्या होगा 343 प्लस इसको फिर से भाग दीजिए क्या जाए गारा 333 1444 कितना बार में जाएगा तीन बार में कितना बचा भाग रिमेंडर कितना बच रहा है सेस्फल गारा 33729 नो बच रहा है ना नो जीरो गारा अठे अठाट अठासी अब आ यतना मीनट ठेक और इसको प्लस 2 डटा 11 बच रहा है ना इंटि साफ सक एंकर सक्ट हैं साथ शकें सकंड करें mi हैं अब अ An्यूआ मैं अब धीर साकेंड मैंके तो दो को डिस देंगden ये कुने समझे भारा तो यह हो जाएगा degree यह हो गया minute 343 degree plus 38 minute plus 6 दुना 120 बटा 11 120 बटा 11 को पॉइंट मिल यह तो कितना होगा 120 बटा 11 11 11 11 11 कितना बचा एक 0 10 पॉइंट 100 हो गया भी 11 नहों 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 लगबख 10 पॉइंट नहों आ रहा न मतलब यह 10 पॉइंट 9 क्या हो गया सेकेंड समझ में रहा है इस टेप से देखिए यहां पर लाया है 343 degree 38 minute 11 सेकेंड लाया है तो और और दचा आए नहीं है ना उसको लगबख में कार लिग दिया है सुना रहा है किलियर है इसी टाइप से करना है आप लोग बनाते चलिए ठेक इसके बाद फिर आगे बताएंगे